Hello everyone, welcome to Solitude Education. So AutoCAD problem and solution की जो हमारी सीरीज चल रही है उसमें लेक्चर नंबर थ्री में हम आपका कुछ यूजर इंटरफेस से रिलेटेड प्रॉब्लम्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने अभी आपकी स्क्रीन पे, आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, मैंने यहाँ पे AutoCAD की आपकी दो विंडो यहाँ पे ओपन की हुई है। फर्स्ट ये वाली आपकी जो है नॉर्मल विंडो है, जो आप जनरली जब भी आप किसी AutoCAD सॉफ्टवेयर को ओपन करोगे तो जिस तरह की विंडो आपको दिखाई देगी वो उस तरह की विंडो अभी यहाँ पे आपकी ओपन की हुई है। ऊपर यहाँ पे आपकी क्विक एक्सेस मेन्यू बार है, ribbon आपका है, आपका राइट साइड पे आपको यहाँ पे व्यू क्यूब दिखाई दे रहा है, उसके नीचे आपकी नेविगेशन बार है, ये फाइल टैब के आपके ऑप्शन अवेलेबल है, आपका यूसीएस आइकन भी है, नीचे आपकी लेआउट टैब है और ये कमांड लाइन भी आपको यहाँ पे शो हो रही है। सारे ऑप्शन जो है यहाँ पे आपको अवेलेबल है। अभी मैं आपको यहाँ पे दूसरी विंडो पे लेके चलता हूँ। मैंने यहाँ पे आपका ये ये मेरी आपकी सेकंड विंडो है जो यहाँ पे मैंने ओपन की है। इसमें आपको इस वाली टैब में विंडो के अंदर और इस वाली विंडो के अंदर आपको दोनों में डिफरेंस क्लियर हो जा रहा होगा। इसमें आपके सारे ऑप्शन जो है आपके अवेलेबल है, लेकिन जो मेरी आपकी सेकंड विंडो है, सेकंड विंडो के अंदर आपको ना ribbon का पोर्शन यहाँ पे मिलेगा, आपकी फाइल टैब का भी ऑप्शन यहाँ पे नहीं है, आपका यहाँ पे नीचे यूसीएस आइकन का भी ऑप्शन नहीं है। राइट साइड पे अगर आप देखोगे तो व्यू क्यूब, नेविगेशन मेन्यू और नीचे की तरफ आप, आप आओगे तो कमांड लाइन भी यहाँ पे नहीं है और आपकी जो नेविगेशन सॉरी लेआउट टैब है वो भी आपकी यहाँ पे शो नहीं हो रही है। तो दोनों में आप डिफरेंशिएट इजीली कर सकते हो। ये आपकी फर्स्ट टैब है, विंडो है और ये आपकी सेकंड विंडो है। तो इस तरह की जब आप प्रॉब्लम फेस करो तो इसको कैसे सोल्व करेंगे वही हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वन बाय वन करते हैं। तो सबसे पहले हम आपका यहाँ पे जो आपका ribbon है उसको लेके आते हैं। तो ribbon के लिए आपको टाइप करना है, ribbon की कमांड होती है आपका आर आई। जैसे ही आप ribbon का R I double B type करोगे तो यहाँ पे आपको देखो कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। फर्स्ट है आपका ribbon क्लोज का ऑप्शन आपको दिख रहा है, सेकंड आपका ribbon ऑन का ऑप्शन दिख रहा है। तो अगर मैं मेरा यहाँ पे ribbon शो नहीं हो रहा है तो मैं यहाँ पे ribbon ऑन पे क्लिक करूंगा तो मेरा ribbon जो है आपको देखो यहाँ पे ऑप्शन अवेलेबल हो जाएगा। फिर से एक बार ट्राई करते हैं, मैं R I double B type करता हूँ और यहाँ पे आपका ribbon क्लोज जो सेकंड आपका ऑप्शन है इस पे मैंने क्लिक किया तो मेरा ribbon जो है यहाँ से आपका रिमूव हो जाएगा। क्लियर हुआ। फिर से हम आपका R I double B type करते हैं और ribbon ऑन पे मैंने क्लिक किया तो मेरा ribbon जो है यहाँ पे आपका ओपन हो जाएगा। तो फर्स्ट मेरा जो ribbon है वो तो यहाँ पे आ गया। अब इसके बाद जो नेक्स्ट है आपके ऑप्शन वो हम यहाँ पे आपका वन बाय वन लेके आते हैं। तो यहाँ पे आपको ribbon के अंदर मैं आपका यहाँ पे आपका जो टैब्स है होम, इंसर्ट, एनोटेट, इसी में ही आपको एक टैब मिलेगा आपको व्यू टैब, इस पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन आपके अवेलेबल हो जाएंगे। जैसे फर्स्ट ऑप्शन आपका यूसीएस आइकॉन।
मैं इस पे जैसे ही आपका क्लिक करूंगा तो आपको यहाँ पे देखो लेफ्ट साइड में नीचे की तरफ देखना है कि आपका यूसीएस आइकन यहाँ पे आपका अवेलेबल हो गया है। मैं इस पे फिर से इसको ऑफ कर देता हूँ तो मेरा आपका यूसीएस आइकन यहाँ से हाइड हो गया है। क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट है आपका ऑप्शन यहाँ पे व्यू क्यूब का ऑप्शन है। मैंने आपका यहाँ पे व्यू क्यूब पे क्लिक किया तो यहाँ पे देखो आपका राइट साइड पे आपका व्यू क्यूब का ऑप्शन अवेलेबल हो गया। इसके बाद आपका यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन है कौन सा, आपका नेविगेशन बार। मैंने नेविगेशन बार पे क्लिक किया तो यहाँ पे देखो मेरी आपकी जो नेविगेशन बार है उसका ऑप्शन भी आपका यहाँ पे अवेलेबल हो गया है। इसके अलावा यहाँ पे आप इसके एंड पे आओगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन है आपका फाइल टैब, इस पे मैंने आपका क्लिक किया तो देखो आपका यहाँ पे फाइल टैब का ऑप्शन मेरा अवेलेबल हो जाएगा। इसके बाद मैंने आपका यहाँ पे देखो लेआउट टैब पे क्लिक किया तो यहाँ पे नीचे की तरफ आपका लेआउट टैब का भी ऑप्शन आपका यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा। क्लियर। अब यहाँ पे रिमेनिंग आपका क्या बचता है, रिमेनिंग मेरे बचती है आपका कमांड लाइन। तो कमांड लाइन के लिए आपकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस नाइन। जैसे ही आप कंट्रोल प्लस नाइन प्रेस करोगे तो आपकी कमांड लाइन जो है यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगी। आपको क्या टाइप करना है, मैं इसको यहाँ से कट कर देता हूँ। मैंने इसको कट किया, येस पे क्लिक किया, मेरी आपकी जो कमांड लाइन है वो यहाँ से आपकी कट हो गई। मैंने यहाँ पे कंट्रोल प्लस नाइन प्रेस किया तो मेरी देखो आपकी कमांड लाइन जो है वो आपकी यहाँ से क्या हो चुकी है, आपका हाइड हो चुकी, वो सॉरी वापस आ चुकी है। तो कौन सी आपको कमांड यूज करनी है, कंट्रोल प्लस नाइन। क्लियर। इसके अलावा कुछ और यहाँ पे ऑप्शन हम लोग आपका डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे आपकी क्विक एक्सेस मेन्यू बार है, ऊपर की तरफ आपको दिख रहा होगा जहाँ पे मेरे माउस का कर्सर है। इसके जस्ट राइट साइड पे यहाँ पे आपका वर्क स्पेस आपको मिल जाएगा। इसमें मैं एरो पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आपके डिफरेंट डिफरेंट वर्क स्पेस आपको अवेलेबल हो जाएंगे। अगर ये ऑप्शन आपको यहाँ पे ना शो करे, कौन सा ऑप्शन, अगर ये आपका वर्क स्पेस का ऑप्शन आपको यहाँ पे शो ना करे तो आपको यहाँ पे देखो ये एरो है, इस पे एरो पे क्लिक करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा वर्क स्पेस का। ये इस पे अगर आपका, जैसे मैंने इस पे अनटिक कर दिया यहाँ पे, तो मेरा वर्क स्पेस जो है आपका यहाँ से हाइड हो जाएगा। तो अगर आप AutoCAD को ओपन कर रहे हो और आपका वर्क स्पेस आपको यहाँ पे नहीं मिलता है तो आपको सिंपल क्या करना है, यहाँ पे एरो पे आपको क्लिक करना है। एरो पे आप क्लिक करोगे, ये आपका जो ऑप्शन होता है एरो, ये आपका होता है customise quick access tool bar. जो ये आपकी क्विक एक्सेस toolbar है इसको कस्टमाइज करने का ये आपका ऑप्शन होता है। इस पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो आपको वर्क स्पेस का ऑप्शन मिल जाएगा। इसके अलावा कुछ और ऑप्शन अगर आप यहाँ पे ऐड करना चाहते हो, जैसे बैच प्लॉट का ऑप्शन है, लेयर है, मैच प्रॉपर्टीज है, प्लॉट प्रीव्यू है, प्रॉपर्टीज है, रेंडर है, ये सारे ऑप्शन भी आप यहाँ पे इस पे ऐड कर सकते हो। इस पे बाय डिफॉल्ट कौन कौन से ऑप्शन आपके ऐड होते हैं, new, open, save, save as, ठीक है, open from web and mobile, save to web and mobile, plot, undo, redo, ये सारे ऑप्शन इस पे बाय डिफॉल्ट ऐड रहते हैं। इसके अलावा वर्क स्पेस भी अगर आपको ऐड करना है तो वर्क स्पेस पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे वर्क स्पेस का ऑप्शन आपका अवेलेबल हो जाएगा। इसमें आपके ड्राफ्टिंग एंड एनोटेशन का ऑप्शन है, three D basic, three D modelling, ये आपके यहाँ पे वर्क स्पेस के ऑप्शन अवेलेबल हो जाएंगे। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे ribbon पे जो आपके ऊपर टैब होती है, सबसे लास्ट में आपको यहाँ पे जो आपकी फीचर्स ऐप के जस्ट राइट साइड में यहाँ पे जो एरो दिखाई दे रहा है, इस पे भी आप अगर यहाँ पे एरो पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन मिलेंगे, minimise to tab, minimise to panel title, minimise to panel button. तो मैंने मिनिमाइज टू टैब पे क्लिक किया तो इस तरीके से आपकी जो ये ribbon है वो आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, ribbon का जो आपके पैनल है वो आपके यहाँ पे हाइड हो जाएगा। इस पे अगर सेकंड ऑप्शन पे करोगे मिनिमाइज टू पैनल टाइटल पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो आपके जो पैनल है, पैनल के टूल आपको यहाँ पे नहीं दिखाई देंगे ribbon के, और उसमें आपको यहाँ पे उनके बटन शो करेंगे, जैसे व्यू टूल्स है, नेम व्यू, आपका मॉडल्स। होम पे आप क्लिक करते हैं तो होम से रिलेटेड जो आपके पैनल्स हैं वो आपको यहाँ पे शो करेंगे। इसके अलावा नेक्स्ट है आपका मिनिमाइज टू पैनल बटन, इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको सिर्फ बटन शो करेंगे, जैसे आपका ड्रॉ का बटन है, मॉडिफाइड का बटन है। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे ड्रॉ पे, मैं अपने माउस के कर्सर को लेके आता हूँ तो यहाँ पे नीचे आपको सारे ड्रॉ से रिलेटेड टूल जो है आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। और वापस से आपको ये सारे ऑप्शन लेके आने तो आप यहाँ पे इस पे एरो पे क्लिक कर सकते हो, तो ये सारे ऑप्शन जो है इसके लेफ्ट साइड वाला जो एरो इस पे आप क्लिक करोगे तो सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगे। क्लियर हुआ। इसके अलावा एक और कमांड होती है आपकी कंट्रोल प्लस जीरो। जैसे ही आप कंट्रोल प्लस जीरो करोगे तो आपका सारा जो व्यू ribbon है वो आपका यहाँ से हाइड हो जाएगा। उसके बाद फिर से आप कंट्रोल प्लस जीरो करोगे तो ये आपका वापस, ठीक है। आज की वीडियो में हम लोगों ने आपका यूजर इंटरफेस से रिलेटेड कुछ बेसिक सेटिंग्स के बारे में डिस्कस किया। इससे रिलेटेड अगर कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम है, कोई क्वेरी है तो नीचे आपको नंबर दिए गए हैं, इन नंबर पे आप कॉल करके हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ आप जो है कमेंट सेक्शन में भी हमें अपनी प्रॉब्लम को बता सकते हैं। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर करना मत भूलना। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपका नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Okay, thank you.